Hello friends, welcome to our channel Trending Pradesh. सबसे पहले तो आपको और आपके पूरे परिवार को टीम Trending Pradesh की ओर से होली की ढेर सारी शुभकामनाएं और बधाइयाँ। परिवार के साथ होली मनाएं, खुश रहें, यही मनोकामना करते हैं। आज 29 मार्च है और आज के झारखंड से रिलेटेड जितने इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स बन सकते हैं उन सभी को इस वीडियो Lecture में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। और चार क्वेश्चन जो आपके जेपीएससी प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो सकते हैं उन पर भी हम लोग शॉर्ट एक्सप्लेनेशन के साथ डिस्कशन करेंगे। ठीक है, चलिए। और जो आपका थर्टी फर्स्ट मार्च तक का जो करंट अफेयर्स है ना, अपडेटेड, फुल्ली अपडेटेड आपको फर्स्ट ऑफ अप्रैल को अपलोड कर दिया जाएगा चैनल पर। और बजट का रिमेनिंग तीन लेक्चर्स, वीडियो लेक्चर्स भी अपलोड कर दिया जाएगा। चलिए, आज के लिए आपका पहला क्वेश्चन है, झारखंड के किस यूनिवर्सिटी में ऑफिस ऑफ इंटरनेशनल अफेयर्स की शुरुआत की गई है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C, Ranchi university. ये फर्स्ट इंस्टांस है कि इस तरह का इनिशिएटिव किसी यूनिवर्सिटी में अप्लाई किया जा रहा है। जिसका ऑब्जेक्टिव क्या है? इंटरनेशनल अफेयर्स को बढ़ावा देना। चलिए कुछ पॉइंट्स है जिन्हें देख लेते हैं। फर्स्ट पॉइंट है, 27 मार्च को रांची यूनिवर्सिटी में ऑफिस ऑफ इंटरनेशनल अफेयर्स का उद्घाटन किया गया है। यह ऑफिस यूजीसी के निर्देश पर खोला गया है। कुलपति कौन है? डॉक्टर कामिनी कुमार। इन्हीं के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया है। यह कार्यालय विदेशों से रांची में आने वाले छात्रों और रांची विश्वविद्यालय के विद्यार्थियों को विदेश में शिक्षा ग्रहण करने संबंधी जानकारी उपलब्ध कराएगा। तो ऑब्जेक्टिव आपको समझ आ गया होगा इस पैराग्राफ से। इसका मूल उद्देश्य समझ लीजिए। इसका मूल उद्देश्य भारत, भारत और विदेश के बीच शिक्षा के क्षेत्र में समन्वय स्थापित करना है, यानी एक म्यूचुअल और कॉमन अंडरस्टैंडिंग। सेकेंड क्वेश्चन है, हाँ ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि अभी जो आपका जो खेल नीति प्रपोज किया गया है ना, उसमें जो जो अवार्ड्स जो है आपका नॉर्मल स्पोर्ट्स इवेंट के लिए दिया जाएगा, सेम टू सेम अवार्ड्स और कैश प्राइस जो है आपको दिव्यांगों के लिए भी दिया जाएगा। तो इस हिसाब से जिस प्रकार आपका आईपीएल होता है ना, उसी तरह से इस साल से आपका दिव्यांग प्रीमियर लीग का शुरुआत किया जा रहा है। ये आपका जो है दुबई और शारजाह में खेला जाएगा। तो इसके लिए जब, जो आपका जो चयन किया गया ना, तो उसमें झारखंड से भी टोटल चार खिलाड़ियों का चयन किया गया। इस लिहाज से क्योंकि जो प्रपोज्ड खेल नीति है उसमें भी दिव्यांग या आप कह लीजिए डिफरेंटली एबल्ड पर्सनस के लिए एक स्पेशल प्रोविज़न किया गया है, इस लिहाज से हमको इस क्वेश्चन को जानना चाहिए। चलिए, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा टोटल चार खिलाड़ियों का चयन किया गया है। एक एक करके इनके नाम को जानते हैं। चलिए, ये उस सेरेमनी की फ़ोटो है। ये इनको रवाना करने से पहले आलमगीर आलम मुख्यमंत्री, ये रांची एयरपोर्ट है ना, बिरसा मुंडा एयरपोर्ट, वहाँ की फ़ोटो है। चलिए कुछ पॉइंट्स जिन्हें जान लेते हैं। दिव्यांग cricket control board of India के तत्वाधान में पहली बार आईपीएल के तर्ज पर दिव्यांग प्रीमियर लीग का आयोजन दुबई और शारजाह में किया जा रहा है। इसमें झारखंड के चार खिलाड़ियों को शामिल किया गया है। इनमें मुकेश कंचन और वगीश त्रिपाठी, टीम का नाम याद रखिएगा दिल्ली चैलेंजर्स, ये टाइपो हो गया, कोई बात नहीं, से, और विशाल नायक और राजू कर्मकार राजस्थान रजवाड़ा से। तो नाम दो टीम हो गया, दिल्ली चैलेंजर्स और राजस्थान रजवाड़ा, और नाम हो गया मुकेश कंचन, वगीश त्रिपाठी और विशाल नायक और राजू कर्मकार। ठीक है, चलिए थर्ड क्वेश्चन है, हाँ ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, झारखंड के किस सांसद को तीसरी बार संसद रत्न अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C, Nishikant Dubey ji को इस सम्मान से सम्मानित किया गया है। और यहीं पर आप आपसे पूछ लेता ना स्कॉच अवार्ड किसे, स्कॉच अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाता है option number A, Arjun Munda ji को। एक्चुअली जो केंद्रीय जनजाति मिनिस्ट्री होता है ना, मंत्रालय, उन, उनके जो हेड है उनको इस अवार्ड से सम्मानित किया, क्योंकि सारा जो पेपरलेस जो वर्क होता है ना, डिजिटाइजेशन को बढ़ावा दिया गया, इस कारण से मंत्रालय के हेड तो अर्जुन मुंडा है, इस कारण से उन्हें स्कॉच अवार्ड से भी सम्मानित किया गया है। चलिए कुछ पॉइंट से जिन्हें देख लेते हैं, तीसरी बार इन्हें यह सम्मान से दिया गया है। आ, कुछ पॉइंट से जिन्हें जान लीजिए। गोड्डा सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे को तीसरी बार संसद रत्न अवार्ड से सम्मानित किया गया है। सेवनटीन्थ लोकसभा में प्रथम वर्ष के दौरान उन्हें समग्र गुण गुणात्मक प्रदर्शन और व्यक्तिगत प्रयासों के लिए उन्हें यह पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो रीज़न आपको पता लग गया होगा उन्हें आखिर इस सम्मान से क्यों सम्मानित किया गया। हाँ, ये इंपॉर्टेंट है कि आपको जानना चाहिए कि इसकी शुरुआत इस सम्मान की 2010 में उस समय के राष्ट्रपति डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम के द्वारा की गई थी। चलिए फोर्थ क्वेश्चन है, ब्लास्टिंग टेक्नोलॉजी और वाटर रिसोर्स मैनेजमेंट के हब का निर्माण किस संस्थान में किया जाएगा? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B, IIT ISM Dhanbad को आपका ब्लास्टिंग टेक्नोलॉजी और वाटर रिसोर्स मैनेजमेंट के हब के रूप में डेवलप किया जाएगा। आपको पता होना चाहिए, अगर आपसे पूछ ले झारखंड का इकलौता जो गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेज है ना, अगर इस तरह से क्वेश्चन आ जाएगा तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर BIT Sindri. IIT ISM Dhanbad deemed है, लेकिन ये सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर आता है, ये स्टेट गवर्नमेंट के अंडर नहीं आता। बीआईटी मिश्रा डीम्ड है, ये प्राइवेट है। एनआईटी जमशेदपुर भी सेंट्रल फंडेड इंस्टीट्यूट है, इसमें कंफ्यूज नहीं करिएगा। और एक इंपॉर्टेंट बात, अगर आपसे क्वेश्चन पूछ ले कि माइनिंग को लेकर कौन सा इंस्टीट्यूट है जो स्पेशल फोकस जो है माइनिंग पर है, तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा आईएसएम धनबाद। इसका नाम ही था इंडियन स्कूल ऑफ माइंस, जिसे 2016 में आईआईटी का दर्जा मिला है। चलिए कुछ पॉइंट्स जिन्हें जान लेते हैं। आईआईटी आईएसएम को माइनिंग के बाद ब्लास्टिंग टेक्नोलॉजी और वाटर रिसोर्स मैनेजमेंट के हब के रूप में विकसित किया जाएगा। बोर्ड ऑफ गवर्नर्स, जिसे बीओजी कहते हैं, ने इसके लिए संस्थान में सेंटर फॉर ब्लास्टिंग टेक्नोलॉजी और centre for water resource management की स्थापना को मंजूरी दे दी है।
यह सेंटर हर तरह की औद्योगिक ज़रूरतों को पूरा करने के लिए नियंत्रित ब्लास्टिंग तकनीक तकनीक विकसित करेगा, यानी formation of technology, sorry production generation of new technologies. IIT ISM का centre for water resource management Jharkhand में पेयजल की समस्या को दूर करने में मददगार साबित होगा। यह सब प्रपोज्ड है एक तरह से आप समझिए, इसलिए किया जाएगा। We are talking in perfect tense, future perfect. चलिए कुछ आप जेपीएससी प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस करते हैं। पेफी fit India freedom run programme के तहत झारखंड चैप्टर ने किस जिले में दौड़ और पैदल चाल कार्यक्रम का आयोजन किया था? यह सितंबर की बात है। तो इसका आयोजन किया गया था धनबाद के रणधीर रणधीर सिंह वर्मा स्टेडियम में। चलिए कुछ पॉइंट्स जिन्हें जान लीजिए। हम्म, ये तो मैंने बता दिया कि धनबाद में हुआ था, आप स्टेडियम का नाम याद रख सकते हैं, रणधीर वर्मा स्टेडियम। ये ना डायरेक्ट भी आपसे पूछ लेगा कि रणधीर वर्मा स्टेडियम किस जिला में स्थित है, तो आपको याद रखना है धनबाद जिला में। हाँ, सिक्स्थ क्वेश्चन जानिए, झारखंड के किस व्यक्तित्व पर कर्नाटक में डाक विभाग ने स्पेशल फर्स्ट डे कवर जारी किया था? हम लोग इसमें दो पॉइंट्स पर चर्चा करते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C, Mahendra Singh Dhoni के ऊपर ये जारी किया गया था के नाम पर। और ये क्या होता है इसे भी जानेंगे। खेल दिवस के अवसर पर यह कवर जारी किया गया था। धोनी के अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लेने के बाद उन्हें सम्मान स्वरूप, मतलब उन्हें सम्मान देने के लिए डाक विभाग ने ऐसा किया था, कर्नाटक के डाक डाक विभाग ने। चलिए आप समझ लेते हैं फर्स्ट डे कवर क्या होता है। फर्स्ट डे कवर डाक विभाग द्वारा उस विषय पर पहले दिन जारी वह लिफाफा होता है जिसमें मुहर भी लगी होती है। डाक विभाग संग्रह संग्रहकर्ताओं के लिए यह काफ़ी महत्वपूर्ण होता है, यानी एक इम्पॉर्टेंट कैटेगरी में धोनी का नाम शामिल किया गया कर्नाटक डाक विभाग में। सेवेंथ क्वेश्चन है, झारखंड के किस विश्वविद्यालय को क्यू एस वन गेज द्वारा स्कोर कार्ड में उत्कृष्ट रेटिंग दी गई है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B, Usha Martin university. कुछ पॉइंट्स जिन्हें जान लीजिए कि जैसे ये जो रैंकिंग किसके द्वारा दी जाती है। रोजगार के क्षेत्र में यूनिवर्सिटी को डायमंड रेटिंग और शिक्षण व सिखाने के क्षेत्र में गोल्ड रेटिंग दी गई है। टू डिफरेंट कैटेगरीज में टू डिफरेंट रेटिंग्स। झारखंड से एकमात्र उषा मार्टिन विश्वविद्यालय को ई लीड सर्टिफिकेट के लिए क्यू एस वन गेज द्वारा मान्यता दी गई है। लंदन में क्यू एस इंटेलिजेंस द्वारा, हाँ ये जान लीजिए कि ये जो है ना जो जो देता है रेटिंग वो कौन सा एजेंसी है, इसे जानना जरूरी है। लंदन के क्यू एस इंटेलिजेंस यूनिट द्वारा गुणवत्ता नियंत्रण के लिए यह रेटिंग दी जाती है। वर्ष 2004 से ही यह विश्व के विश्वविद्यालय की रैंकिंग का कार्य कर रहा है। चलिए आठवां क्वेश्चन है, झारखंड के किस संस्थान ने औद्योगिक सुरक्षा उत्कृष्ट उत्कृष्टता पुरस्कार देने की घोषणा की थी? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C, IIT ISM Dhanbad. कुछ पॉइंट्स जिन्हें जान लेते हैं।
आईआईटी आईएसएम धनबाद ने औद्योगिक क्षेत्र सुरक्षा उत्कृष्टता पुरस्कार देने की घोषणा की थी। आईआईटी की ओर से भारतीय नागरिकों के लिए इंडस्ट्रियल सेफ्टी एक्सीलेंस अवार्ड दिया गया था, यानी जिन्होंने भी भारत में जो इंडियन सिटीजन्स के लिए उनकी सुरक्षा के लिए, सेफ्टी के लिए जो प्रॉपर इनिशिएटिव्स या कोई मेजर्स प्रपोज किया था, तो उन्हें इस सम्मान से सम्मानित किया गया था। अपने पूर्ववर्ती यानी कि अलुमनाई छात्र जसवंत सिंह गिल के नाम पर यह इंडस्ट्रियल सेफ्टी अवार्ड प्रदान किया गया था। 2020 से इसकी शुरुआत की गई है। ठीक है, चलिए आप प्रीवियस क्विज क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये। झारखंड में डायन कुप्रथा को समाप्त करने के उद्देश्य से राज्य सरकार द्वारा कौन सी योजना शुरू की गई है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B, Garima project. आपने आप में से सभी ने इसका करेक्ट आंसर दिया था। कॉन्ग्रेचुलेसन, स्पिरिट बनाए रखिएगा। झारखंड में डाइन बिसाही के नाम पर प्रताड़ना रोकने और प्रताड़ित हो चुके महिलाओं को समाज में सम्मान दिलाने के लिए ग्रामीण विकास विभाग के द्वारा गरिमा प्रोजेक्ट शुरू किया गया। अभी आपसे अगर मैं पूछ लूँ ग्रामीण विकास मंत्री कौन है, अभी किनके पास ये विभाग है, तो आंसर हो जाएगा आलमगीर आलम। इसीलिए मैंने टॉप थर्टी जो है अपॉइंटमेंट्स इसका लिए अलग से वीडियो Lecture बनाया, उसे आप जरूर देखिएगा अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो। अपकमिंग एग्जाम से वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। स्टार्टिंग में यह परियोजना दो सौ two thousand six hundred sixty eight गाँवों में तीन साल तक चलाई जाएगी। अगर ये सक्सेसफुल रहता है तो इससे rest of the thirty two thousand villages and लगभग टोटल ही हो जाएगा ना, क्योंकि टोटल तो बत्तीस हज़ार छः सौ बीस गाँव है ही, तो उन सभी गाँवों पर इसे लागू किया जाएगा। इसके तहत डाइन बिसाही के नाम पर प्रताड़ना रोकने के लिए गाँवों में नुक्कड़ नाटक और अन्य जागरूकता अभियान भी चलाया जाएगा। देखिए, मैंने ये तीन पॉइंट को इसलिए रखा है ना कि सिर्फ नाम जानना ही काफ़ी नहीं है, आप भूल सकते हैं, लेकिन अगर इसे कॉन्सेप्ट के साथ समझिएगा ना तो फिर नहीं भूलिएगा कभी। साथ ही उन महिलाओं को भी चिन्हित किया गया है जो डाइन बिसाही के नाम पर प्रताड़ित हो चुकी हैं। अभी आपको छुटनी महतो या देवी जी याद है ना, जिन्हें आपको पद्मश्री से सम्मानित किया गया है, उन्हें भी इसी कारण से सम्मानित किया गया है क्योंकि उन्होंने डाइन प्रथा के खिलाफ अपने आवाज़ को बुलंद किया। चलिए, बहुत काम किया इन्होंने सरायकेला खरसावां रीजन में। चलिए, आज के लिए आपका क्विज क्वेश्चन है झारखंड, हाँ इसे क्वेश्चन को समझिएगा, इसमें क्या क्या पूछना चाह रहा हूँ। झारखंड के कितने सरकारी स्कूलों को स्वच्छता के मामले में फाइव स्टार का दर्जा राज्य सरकार के द्वारा दिया गया है? यानी ये जो मैं बात कर रहा हूँ ना, दो हज़ार बीस के लिए बात कर रहा हूँ, कितना को दिया गया है। अभी ये नहीं बोल रहा हूँ कितना को दिया जाएगा या लक्ष्य रखा गया है। जो मुख्यमंत्री स्वच्छता अवार्ड होता है ना, उसी में आपको फाइव स्टार, फोर स्टार और थ्री स्टार, एक्चुअली है वन स्टार तक, लेकिन आपको जानना ये तीन है। तो मैंने यहाँ पर क्या पूछा है आपको कि फाइव स्टार का दर्जा कितने विद्यालयों को दिया गया है। ऑप्शन है नौ सौ अट्ठाईस, पाँच हज़ार छः सौ अड़सठ, पाँच हज़ार या सात हज़ार। चलिए इसमें ना सारा चीज़ डिस्कस हो जाएगा। आप बताइएगा पाँच स्टार, स्टार जो है वो किस विद्यालय को मिला है, कितने को, फोर स्टार कितने को मिला है और जो आने वाला साल है ना 2021, उसमें कितने विद्यालयों को 5000 देने का लक्ष्य रखा गया है, 4 स्टार देने का लक्ष्य रखा गया है। ये जो चार सवाल जो मैंने पूछा ना, इन्हीं चार में से आंसर है इनका। ठीक है, चलिए आप सही आंसर कमेंट करने की कोशिश करें। मिलते हैं झारखंड के अगले वीडियो Lecture के साथ। Thanks for watching this video.